जय माता दी। आइए जानते हैं मां स्कंदमाता की पूजा विधि, मंत्र, प्रिय भोग, फूल और महत्व। नवरात्रि के पांचवें दिन की प्रमुख बातें। आज चैत्र नवरात्रि का पांचवा दिन यानी पंचमी तिथि है। आज के दिन माँ दुर्गा की पांचवी विग्रह यानी पांचवी स्वरूप देवी स्कंद माता की पूजा करते हैं। माँ स्कंद माता ममतामयी और वात्सल्य भाव से पूर्ण हैं। उनकी गोद में छह मुख वाले स्कंद कुमार विराजमान हैं। स्कंद कुमार भगवान कार्तिकेय हैं। जब माता पार्वती को वह पुत्र स्वरूप प्राप्त हुए तो वह स्कंद कुमार की माता बनी और उनके ही देवी का नाम स्कंद माता पड़ा। नवरात्रि के पांचवें दिन स्कंद माता की पूजा करने से सभी सुखों की प्राप्ति होती है और मृत्यु के बाद मोक्ष भी मिलता है। आइए जानते हैं मां स्कंद माता की पूजा विधि, मंत्र, प्रिय भोग, फूल और रंग के बारे में। मां स्कंद माता पूजा मंत्र है। महाबले महोत्साहे महाभय विनाशिनी त्राहि माम स्कंद माते शत्रुनाम भयवाधिनी। या देवी सर्वभूतेषु मां स्कंद माता शक्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। मां स्कंद माता का प्रिय भोग। मां स्कंद माता को केला प्रिय है, इसलिए पूजा के समय मां स्कंद माता को केले का भोग लगाना चाहिए। हालांकि केला न हो तो आप बतासे का भी भोग लगा सकते हैं। मां स्कंद माता का प्रिय फूल और रंग। मां स्कंद माता को लाल रंग वाले फूल प्रिय हैं। आप मां स्कंद माता को गुड़हल या लाल गुलाब का फूल अर्पित करें, आपकी मनोकामना पूरी होगी। स्कंद माता की पूजा का महत्व। मां स्कंद माता की पूजा करने से दुख दूर होते हैं और पापों से मुक्ति मिलती है। जो लोग संतानहीन हैं उनको मां स्कंद माता की पूजा करनी चाहिए और उनसे पुत्र प्राप्ति का आशीष मांगना चाहिए। मां स्कंद माता की पूजा करने से कार्यों में सफलता प्राप्त होती है। यदि शत्रुओं पर विजय की कामना से वह व्रत या पूजन कर रहे हैं तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। मां स्कंद माता की पूजा करने से मोक्ष मिलता है। जो व्यक्ति जीवन और मरण के चक्र से बाहर निकलना चाहता है उसे भी मां स्कंद माता की आराधना करनी चाहिए। परिवार में खुशहाली के लिए मां स्कंदमाता की पूजा करनी चाहिए। आज प्रातः स्नान के बाद मां स्कंदमाता को स्मरण करके उनकी मूर्ति या तस्वीर पर लाल फूल, अक्षत, सिंदूर, धूप, दीप, गंध आदि अर्पित करें। इस दौरान मां स्कंदमाता के मंत्र का उच्चारण शुद्धता से करें। फिर उनको केले या बतासे का भोग लगाएं। उसके बाद दुर्गा चालीसा पाठ और मां स्कंदमाता की महिमा का बखान करें। उनकी घी के दीपक से आरती उतारें। जो लोग संतान की प्राप्ति से मां स्कंदमाता की पूजा कर रहे हैं, उनको माता से अपनी मनोकामना व्यक्त करते हुए उनका भजन कीर्तन करना चाहिए, ताकि उनके आशीर्वाद से आपके घर में खुशियां आए और आपकी सभी मनोकामना पूर्ण होवें।